यह Bible in One Year का हिंदी प्रकरण है दूसरा दिन पहला प्रश्न आपका पहला प्रश्न क्या होने वाला है? मैं अपने पहले आपराधिक मुकदमे के बहस की तयारी कर रहा था जिसमें मैं शामिल था जब मैंने वकील के रूप में प्राक्टिस शुरू ही की थी एक वरिष्ट और अनुभवी वकील मुझे तयारी में मदद कर रहे थे उन्होंने मुझे पहले प्रश्न का महत्व समझाया बजन सहीता में सबसे पहला प्रश्न इशु के बारे में है सब कुछ इशु के बारे में है जीवन में सबसे सुरक्षित स्थान इशू के करीब रहना है पॉलूस अंताकिया में प्रचार करते समय भजन सहीता का उधरन देता है वह कहता है हम तुम्हें उस प्रतिग्या के विशय में जो बाप दादाओं से की गई थी यह सुसमाचार सुनाते हैं कि परमेश्वर ने इशू को जिला कर वही प्रतिग्या हमारी संतान के लिए पूरी की जैसा दूसरे भजन में भी लिखा है कि तु मेरा पुत्र है आज मैंने ही तुझे जन्माया है इशू है जो उनके अभिशिक्त है इसका इबरानी शब्द है मसाया वह मसी है परमेश्वर के पुत्र जिन से हमें प्यार करना है उनके पुत्र को चूमो भजन सहिता का मूल संधर्ब शायद एक खास्थिती से संबंदित है जिसमें इसरायल का एक इनसानी राजा शामिल है तब ही जब हम इसे खुले मन से पढ़ते हैं तो हम देखते हैं कि भजन सहिता में पूछा गया सबसे पहला प्रशन इशु के पुरवानुमान को दर्शाता है जाती जाती के लोग उनके विरोध में क्यों हुलड मचाते हैं और विर्थ बातें क्यों सोच रहे हैं नयनियम में हम बिलकुल ऐसा ही होते हुए देखते हैं बलकि आज के पद में भी जो इशु के संधर्व में है इशु के जीवन के आरम से लेकर शासक इकटा होते हैं और उनके विरोध में हुलड मचाते हैं और विर्थ की बातें सोचते हैं फिर भी भजन के समापती, धन्य, खुश, भाग्यशाली और इर्षा करने योग्य है जो उन पर भरोसा करते हैं और उनकी शरण में आते हैं से होती है जीवन के सभी तुफानों में और इशु के अत्यधिक तेज तुफान में जो अंतिम नियाय में आएगा एक मात्र सुरक्षी जगह सिर्फ येशु में ही है प्रभू मैं आपको धनिवाद देता हूँ कि जैसे आने वाले वर्ष को और सभी संभावित चुनातियों, अवसरों और संभावनाओं को मैं देखता हूँ तो अपने सुरक्षा के स्थान को आप में ही पाता हूँ नया नियम मत्ती 2 का 1 से 18 नया नियम में सबसे पहला प्रशन इशु के बारे में है उपियुक्त तरीके से नया नियम में भी सबसे पहला प्रशन इशु के बारे में है सारे पुराने नियम की परिपूर्णता इशु में है जोतिशियों ने जिन्हें अक्सर बुद्धिमान मनुशियों के रूप में संदर्भित किया जाता है ईशु के जन्म के महत्व को महसूस किया उन्होंने पूछा कि यहुदियों का राजा जिसका जन्म हुआ है कहा है उन्होंने उसे खोजा और पाया भी जब उन्होंने बालक को देखा तो गिर कर उसको दंडवत किया उन्होंने यह जान लिया था कि एशु के जन्म तक के लोगों की सारी बातों और सारी आशाओं की परिपूर्णता खुद एशु ही हैं एशु ही हैं जो परमेशुर के वायदों को पूरा करते हैं कल के पठन में हमने इसी बात किये उधारन देखे थे आज हम तीन और उधारनों को देखेंगे जन्म का स्थान मती ने देखा कि एशु के जन्म के स्थान के बारे में भी भविश्वदवानी मीका पांच दो में की गई थी यह ताय था कि बितलेहेम से वो शासक और चरवाहा उठेगा क्योंकि भविश्वदवक्ता के द्वारा यों लिखा गया है मिस्र से निर्वासन जब हेरोदेश ने इशु को मारने की कोशिश की तो उनका परिवार मिश्र को चला गया मत्ती लिखता है इसलिए कि वह वचन जो प्रभू ने भविश्वदवक्ता के द्वारा कहा था पूरा हो मैंने अपने पुत्र को मिस्र से बुलाया है बच्चों की हत्या जब हेरोदेश ने दो साल के छोटे सभी बालकों को मार डालने की आग्या दी तो यरम्या 31.15 की भविश्वदवानी भी पूरी हुई प्रभू येश्यू आज मैं आपके सामने जुकना और आपकी अराधना करना चाहता हूँ मेरे पांस जो भी है उसे मैं आपको समर्पित करना चाहता हूँ मेरा जीवन मेरा सब कुछ पुराना नियम उत्पती 2.18 से 4.16 तक बाइबल का पहला प्रश्ण परमेश्वर की भलाई के बारे में है क्या आपने कभी खुद को संदेह करते पाया है कि परमेश्वर का मार्ग सच में सबसे अच्छा है क्या आपने खुद को कभी विस्मित होते हुए पाया है कि भले ही परमेश्वर कहते हैं कि यह गलत है, फिर भी यह कोशिश करके देखने लायक है परमेश्वर ने संभवतह मनुश्य को सब कुछ दिया है जिसकी वह इच्छा कर सकता है रचा गया संपूर्ण संसार हमारे आनंद के लिए बनाया गया था इनसान ही परमेश्वर की सर्वस्ट्रेश्ट रचना था समुदाय की अवशक्ता को पूरा करने के लिए परमेश्वर ने और भी इनसानों को बनाया आदम का अकेला रहना अच्छा नहीं था उत्पती 2 का 18 इसकी शुरुवात विवाह के सुन्दर उपहार से हुई इस कारण पुरुष अपने माता पिता को छोड़ कर अपनी पतनी से मिला रहेगा और वे एक ही तन बने रहेंगे पद 24 विवाह, स्त्री और पुरुष का जीवन भर का संजोग है जिसमें यौन संबंद जो परमेश्वर की और से एक और उपहार है आनन से वो बिना लज्जा या शरम की घनिष्टता और आजादी से लेना चाहिए पद 24 और 25 सभी भली चीजों के भरपूर प्रावधान के बावजूद मनुष्य ने कुछ और पाने का प्रयास किया और उसने लालसा के वशी भूत में आकर मना किये गए फल को खा लिया लालसा की शुरुवात परमेश्वर के बारे में संदेश शुरू हुई बाइबल का यह पहला प्रशन है क्या यह सच है कि परमेश्वर ने कहा कि तुम इस वाटिका के किसी वरक्ष का फल न खाना तीन का एक सर्प के साथ बाचीत करना हववा की पहली गलती थी हम परमेश्वर के साथ बाचीत वातलाप करने के लिए बनाये गए हैं, शैतान के साथ नहीं। सर्प के रूप में शैतान ने हवा को मूर्ख बनाया, इस सोच में कि उसके पाप का कोई भी परिणाम नहीं होगा। तुम निश्चे न मरोगे, पद चार, वह परमेश्वर के प्रती बुरे इरादों को डालता है, वरन परमेश्वर खुद जानते हैं कि जिस दिन तुम उसका फल खाओगे, उसी दिन तुम्हारी आखें खुल जाएंगी, और तुम भले बुरे का ज्यान पाकर परमेश्वर क तुल्य हो जाओगे, पद पांच, अकसर ऐसा होता है कि आप परमेश्वर के बारे में जूट को निगल जाते हैं, मना किये गए फल को निगलने से पहले, फल देखने में अच्छा था, दिखने में मन भावना और बुद्धी देने के लिए चाहने योग्य भी था, पद छ अकसर लालसा इसी तरह प्रगट होती है, आदम और हवा ने पांप किया और किये गए पांप को धांकना चाहा, जैसा की अकसर होता है, इसलिए उन्होंने अंजीर के पत्ते जोड जोड कर लंगोट बना लिया, पद साथ तुरंत उन्हें ढूंडते हुए आए, और हम बाइबल में उनका पहला प्रश्न पाते हैं, तो कहां है, पद 9, परमेश्वर ने उन्हें उनके हाल पर नहीं छोड दिया, वह उन्हें ढूंडते हुए आए, उनके साथ संबंद को फिर स्थापित करने के लिए, जब भी आ आप उनके साथ संबंद से दूर चले जाते हैं, परमेश्वर हमेशा आपको खोचते रहते हैं, वह सर्प से कहते हैं कि हवा कवंच, तेरे सर को कुछलेगा और तू उसकी एड़ी को डसेगा, पद 15, इशु ही हैं जो सर्प के सिर को कुछलेंगे, लेकिन इसकी एक कीमत हो क्रूस पर ईशु ने शैतान के सिर को कुछला, लेकिन इसके लिए उन्हें अपनी जान देनी पड़ी, उनका खून बहाया गया ताकि आपको और मुझेक शमा मिल सके और परमेश्वर के साथ हमारे संबंद फिर से स्थापित हो सकें, मानव जाती ने पहला प्रशन जिम्म पतन का परिणाम परमेश्वर के साथ संबंद का तूटना है, आदम और हवा ने एक दूसरे पर दोश लगाया, पद 11 और 12 और 4 अध्याय में हम पढ़ते हैं कि यहां पर उनके बच्चे भी एक दूसरे से अलग हो गए हैं, वाद विवाद जगडे और एक दूसरे से गाव इन सब की शुरुआत यहीं से हुई, इन ही चीजोंने मनुष जाती को अभिशप्त किया है, वाद विवाद से बचने की कोशिश कीजिए, विनाशकारी होने के साथ साथ आप शायद ही कभी कोई वाद विवाद जीत पाएं, केन अपने भाई हाबेल से क्रोधित था परमेश्वर उससे पूछते हैं, तू क्यों क्रोधित हुआ, और तेरे मूँपर उदासी क्यों च्छाई गई है, यदि तू भला करे, तो क्या तेरी भेंट ग्रहन ना की जाएगी, और यदि तू भला न करे, तो पाप द्वार पर छिपा रहता है, और उसकी लालसा तेर पर प्रभुता करेगा, केन के मामले में ऐसा ही हुआ, उसने अपने भाई को मार डाला, पद आट, परमेश्वर ने उससे एक और प्रशन पूछा, तेरा भाई हाबील कहा है, पद नौ, इसके जवाब में केन ने मनशी होने के नाते, बाइबिल में पहला प्रशन पूछा क्या मैं अपने भाई का रखवाला हूँ, पद नौ, केन जिम्मेदारी से छूटना चाहता था, वो कह रहा था क्या मुझे अपने अलावा सच में किसी और की जिम्मेदारी भी लेनी पड़ेगी, बाइबिल के अनुसार जवाब यह है कि दूसरों के प्रती आपकी भी जि हम यह स्विकार नहीं कर सकते और यह नहीं कह सकते कि यह हमारी जिम्मेदारी नहीं है, आपकी जिम्मेदारी केवल आपके साथियों के प्रती ही नहीं है, बलकि यह आपका सौभाग्य है कि आप दोस्तों और परिवारों में और अपने आसपास के लोगों में आशीश और आनन्द लाएं ताकि जादा से जादा लोगों के जीवन में बदलाव आए। मैं अपने क्षमता को परिपूर्ण कर सकूँ। परिपूर्ण के साथ किया वो बहुत ही दर्दनाक था। क्या आप कभी भी ऐसे खत्रे में पड़े हैं जिसमें अपनी स्तिती को सुरक्षित रखने के प्रयास में आपने दूसरों को नीचा किया है। आज का वचन इस कारण पुरुष अपने माता पिता को छोड़ कर अपनी पत्नी से मिला रहेगा और वे एकी तन बने रहेंगे। उत्पती 2 का 24